बॉलिवुड एक्प्रेस अमीशा पतेल फिल्मों में आने से पहले क्या करते थी? आज अच्छी बिजनस इंडस्ट्री में तालुकात, बिजनस वर्ल्ड में बड़ा हाथाज माचुगी करोडो करोडो रुपे की मलकी अमीशा फिल्मी पर्दे में कुछों फिल्मों करने के बार पूरी तरह से गायब रही आज उनकी फिल्में दूर दूर तक नज़र नहीं आती और जो फिल्में आती है बॉक्स ओफिस पर कमाई भी अच्छी नहीं कर पाती फिर भी अमिशा पटेल के पास किसी भी चीज की कमे नहीं क्यों है ये ऐसा हम आपको इसके बारे में जरूर बताना चाहेंगे दरसल ऐसा इसलिए है क्योंकि आप सभी की फेबरेट अमिशा पटेल एक ऐसी एक्क्रिस है जिन्हें फिल्मी पर्दे में आने से पहले अपने डैडी के कमपनी को जॉइन करना पड़ा था जी हाँ एजुकेशन कमप्लीट अब्रॉट से स्टडीज कमप्लीट करने के बाद एजुकेशन कमप्लीट करने के बाद अमिशा पटेल परदे पर डैरेक्ट नहीं आए परदे से कोई तालुकात ना रखने के बाबजोद उन्हीं कुछ लोगों ने सजिश्ट किया कि उन्हें मैगजिन की कवर पेश पर होना चाहिए जब अपने डैड के कंपनी को उन्होंने चॉइन किया उसके बाद उन्होंने चॉइन किया फिल्मी परदे से हटकर फिनिशल कंपनी को बड़े कंपनी में काम किया बिजनेस इंडस्ट्री में काम किया इसके बाद वो परदे पर आने के लिए तब तयार हुई जब उस लोगों ने उनके लुक्स को लेकर उनकी तारी तो ऐसे फिल्मी परदे पर आई और इससे पहले वो बिजनेस में करोडों की कमाई करती थी मैक्षनाई नीजरूम से त्रिप्तिग रिपोर्ट